यहाँ पर जो संत आए हुए हैं इन्हीं से जाने इनका क्या नाम है, कहाँ से हैं और guru महिमा की चर्चा करेंगे से। महाराज क्या नाम है आपका?
मेरा नाम हनुमान दास है भैया।
जी, कहाँ से हैं आप महाराज?
सहारा।
महाराज आज का जो गुरु पर्व मनाया जा रहा है वो क्यों मनाना चाहिए हमें?
सत्यवृत्ति धार धार हो guru के द्वारा होती है।
जी।
सत्यवृत्ति धारण guru के द्वारा होती है।
जी जी जी।
और परम guru सबसे पहले ब्राह्मण है।
जी।
बस बस है वो काम ये तो।
जैसा कि इन्होंने बताया, आ, मुझे लगता है कि इन्होंने कोई ऐसा इंडिकेट नहीं किया जिससे इसके समाज में कोई संदेश आए। जानेंगे पंडित जी से, उन्होंने इशारा कर दिया कि सर्वगुरु ब्राह्मण होते हैं, तो हमें उन्होंने उधर ही धकेल दिया जिधर हम जाने वाले थे। जानेंगे महाराज जी फिर वापस आपके पास आए हैं कि guru पूर्णिमा की महिमा क्या होती है और कब से मनाई जाती है।
guru पूर्णिमा का भी बड़ा पवित्र जो है बंधन है।
जी जी।
जिस वक्त जो है सुखदेव जी के guru राजा जनक बने थे, राजा जनक जो है विधेय थे, हम उन्हें बहुत मामूली समझते हैं।
जी जी जी।
guru का महत्व क्या होता है, जैसे बोलते हैं ना, अज्ञान तिमिरांधस्य ज्ञानांजन शलाकया चक्षुर्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः।
जी। जी।
अज्ञान का जो आवरण है उसको हटा करके ज्ञान की प्रकाश जो ज्ञान की ज्योति जलाए वही guru है।
जी।
ज्ञान मार्ग पर डाले वही guru है। और जिस वक्त जो है सुखदेव जी के जो है guru राजा जनक बने थे
जी।
तो वहाँ पर उन्होंने शिक्षा दीक्षा ग्रहण की। शिक्षा दीक्षा ग्रहण करने के बाद में सुखदेव जी के जो है मन में विचार आया कि महाराज जी मैं जो है पूर्णिमा का दिन था, सुखदेव जी ने विचार किया महाराज मेरे मन में तो ऐसा विचार है कि guru दीक्षा के बदले मैं आपको कुछ दे दूं।
जी। जी जी जी।
सुखदेव जी कहने लगे कि भाई शिष्य तो अभी अधूरा रह गया, अपूर्ण है।
जी।
क्यों कि जब तक शिष्य के अंदर लेने देने की भावना रह जाए तो वो शिष्य अधूरा है। क्यों guru और शिष्य का पवित्र बंधन होता है, पवित्र रिश्ता होता है, इसमें लेने देने की तो कोई बात ही नहीं आनी चाहिए बीच में। तो उन्होंने कह दिया जनक जी ने कि सुखदेव जी ऐसा करो, कोई को जो बेकार सी वस्तु हो वो ला करके तुम मुझे दे दो। और सुखदेव जी जो है निकल पड़े। उन्होंने देखा रास्ते में एक पत्थर का टुकड़ा पड़ा हुआ है, उसको उठा लिया। विचार किया कि इससे बेकार क्या हुआ, guru जी को यही दे देते हैं।
जी जी जी।
लेकिन guru जी ने वो पत्थर भी guru krapa से बोलने लगा
जी।
और कहने लगा कि महाराज मेरे को तुमने बेकार क्यों समझ लिया, मेरे में से तो मकान भगवान की प्रतिमाएं बनती हैं, मेरे को कैसे तुमने समझ लिया कि ये बेकार है, किसी काम की चीज़ नहीं।
जी। जी। जी।
उसको वहीं डाल दिया। प्रभु कृपा से आगे बढ़ गए। आगे देखा एक काष्ठ का जो है टुकड़ा मिला, उसको भी उन्होंने उठा लिया कि ये भी बेकार है।
जी। जी।
लेकिन वह काष्ठ भी बोलने लगा, guru krapa से ही बोल रहा है, सब कुछ guru krapa से ही हो रहा है। और वो कहने लगा, भैया मेरे को तुमने बेकार कैसे समझ लिया, जन्म से मृत्यु उपरांत तक मैं पूरे जीवन काल में काम आता हूँ, मेरे को कैसे बेकार समझ लिया। उसको भी वहीं डाल दिया। आगे फिर बढ़ गए, आगे देखा मलमूत्र वगैरह पड़ा हुआ है, बोले इससे ज़्यादा तो बेकार और कोई कुछ हो ही नहीं सकता।
जी जी।
तो वो भी guru krapa से बोलने लगा। वो कहने लगा कि देखिए भैया, पहले मैं बहुत सुंदर फल था, बहुत सुंदर मिठाई था, तुम्हारे स्पर्श से, तुम्हारे भक्षण से ही तो मैं गंदा हुआ।
जी जी।
अब वहाँ पर सुखदेव जी को परम ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है। वहाँ से वापस गुरु जी के पास आए और गुरु जी से कहने लगे कि महाराज, मेरे जो हृदय की कालमा है, मन की जो कालमा है, मेरा जो अज्ञान है, मैं guru दीक्षा में उसको आपको देना चाहता हूँ।
जी।
और जो जनक जी ने कह दिया, महाराज यही तो हम जो है विचार कर रहे थे। तो उन्हें अपने हाथ की लिखी हुई पुस्तक धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए दी। तो guru और शिष्य का रिश्ता तो इतना पवित्र होता है कि वहाँ बीच में लेने देने की आस्था भाव तो न तो guru के अंदर होना चाहिए, ना ही शिष्य के अंदर होना चाहिए। guru पूर्णिमा के पर्व पर guru के जो दर्शन करना चाहिए, पुष्प, जल, फल, जो भी आस्था निष्ठा आपके अंदर है वही अर्पण कर देना चाहिए। कहते मनसा वाचा कर्मणा, मन और वाणी से किया हुआ कर्म ही जो है फलदायक होता है।
महाराज जी दूसरा चाहेंगे, ये द्वापर त्रेता सतयुग की बात है कि आपने आज कलयुग चल रहा है कि कोई भी भक्त अगर guru बनाता है, अगर guru अगर एक गलत कर्मों पर आ जाए तो क्या ऐसे guru को त्यागना चाहिए, क्या करना चाहिए शिष्य को?
अब शास्त्र मिति तो यहाँ पर यह कहती है कि नीलकंठ कीरा बके मुखे विराज राम, गुण अवगुण ते हमें का परी, हमें तो दर्शन से काम है।
जी जी जी।
तो हमें सिर्फ व सिर्फ सामने वाले के गुणों को देखना है, अवगुणों को नहीं निहारना है।
जी जी।
सामने वाले में हमें कुछ गुण दिखाई दे रहे हैं तो उसे हमें ले लेना है, अवगुण दिखाई दे रहे हैं तो उनकी तरफ तो हमें प्रतिबिंब डालना ही नहीं है।
क्या ऐसे व्यक्ति जो guru नहीं बना पाते जीवन में मोक्ष प्राप्त कर पाते हैं नहीं?
जिनका द्विजातीय संस्कार नहीं होता है, जो guru नहीं जो है बना पाते हैं, उनका तो ऐसा मान लो कि ये सामने विद्या तपो निदानम ज्ञानम न शीलम गुणम न धर्मम ते मृत लोकेशु मनुष्य रूपेण भारभूतासु मृगाश्चरन्ति। ऐसे मान लो जैसे पुक्ष विहीन पशु के समान मानो उन पशुओं को। जाति, हिंदू जाति में कोई भी जाति हो, एक्स वाई जेड, मैं ये नहीं कहना चाह रहा कि ब्राह्मण हो, क्षत्रिय हो या वैश्य हो, कोई भी हो, ग्यारह वर्ष उपरांत, पाँच वर्ष उपरांत द्विजातीय संस्कार होना चाहिए, जिस प्रकार से कि मुसलमानों में सुन्नत होती है।
दूसरा चाहेंगे कि एक शिष्य कई guru बना सकता है या जीवन में एक ही guru बना सकता है?
शिक्षा guru तो जो है अनेक हो सकते हैं, लेकिन दीक्षा guru एक ही होता है।
जी।
दीक्षा guru अनेक नहीं होते, शिक्षा guru अनेक हो सकते हैं। जिस प्रकार से दत्तात्रेय जी के चौबीस guru थे, क्यों थे वो? शिक्षा guru थे। जल से उन्हें जो है शिक्षा मिलती है कि जल से शीतलता मिलती है। वृक्ष है ये guru है, इससे शीतलता मिलती है। अग्नि है वो हमारी guru है, उससे भोजन पकता है। तो इस प्रकार से उन्होंने चौबीस guru बनाए, तो वो शिक्षा guru थे। इस प्रकार से हम भी जो शिक्षा guru बना सकते हैं, चौबीस, चार, दस, बीस जितने भी हैं, लेकिन दीक्षा guru ओनली वन एक ही होता है।
पंडित जी जानना चाहेंगे शिक्षा guru और दीक्षा guru दोनों ही सामने हमारे एक साथ आ जाते हैं तो सर्वप्रथम हमें सम्मान किसका करना चाहिए?
देखिए वहाँ पर ऐसा है कि एको ब्रह्म द्वितीयो नास्ति और ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या।
जी सर।
एक ही ब्रह्म है, अनेक नहीं है।
जी।
स्वरूप उनके अनेक हैं।
जी।
जगदम्बा परम्बा को आपने भोग लगा दिया, राधा कृष्ण को, राम को, सीता को, सबको लग गया।
जी।
राधा कृष्ण को लगा दिया तो अन्य देवताओं को सबको लग गया।
जी।
ऐसा कुछ नहीं है कि मंदिर में अनन्य जो है मूर्तियां हैं और वहाँ हनुमान जी का भोग लगा दिया, फिर हमने हमारे मन में विचार आया कि राधा रानी रह गई, कृष्ण जी रह गए या उधर सीताराम रह गए, ऐसा कुछ नहीं होता है। एक ही सादे से ही सब सत जाते हैं। तो guru तो guru ही होता है, मतलब सम्मान जिस जिसके लिए प्रेरणा हमारे मन में हो उसके लिए सम्मान, सम्मान तो दोनों ही को देना है ना, आगे पीछे से कुछ नहीं होने वाला है इसमें, आगे पीछे से कुछ नहीं है। हनुमान किसे कहते हैं? हन धन मान, जो मान और अपमान से परे है। guru किसे कहते हैं? जो मान अपमान से परे है। शिष्य की त्रुटियों को जो क्षमा करे वही guru है। guru को मान अपमान की जरूरत नहीं है, guru को मान अपमान की जरूरत नहीं है।
दूसरी
यदि वास्तविकता से सच्चा guru होगा तो सम्मान को देख करके प्रसन्न नहीं होगा और अपमान को देख करके दुखित नहीं होगा।
दूसरी बात जानना चाहेंगे कि पति और पत्नी क्या एक ही guru बना सकते हैं या उनके अलग अलग guru होने चाहिए?
वैसे शास्त्र मिस्त्री के स्तर से लोक रीति अब क्या कह रही है तो संसार दृष्टि जाने भैया, लेकिन शास्त्र तो ये कहता है कि पति के लिए, पत्नी के लिए पति ही guru है,
जी।
सर्वोत्तम सर्वश्रेष्ठ। अब पति guru बनाए या न बनाए, लेकिन पत्नी के लिए पति guru है।
जिस तरीके से हमने भ्रमण किया आज और दौरा पे हमने जाना, कई एक बुद्धिजीवियों से जाना तो कहीं एक सवाल मिले कि पति और पत्नी को एक guru बनाने का अधिकार नहीं, क्योंकि guru बनाने के बाद उनका बहन भाई का रिश्ता हो जाता है।
नहीं नहीं, ये बात पत्नी को तो पति की सेवा करने से और पति को guru मानने से जो है साक्षात परम ब्रह्म का जो है स्वरूप मिलता है। बाकी जो है ब्राह्मण या संत महात्माओं के तो पैरों में गिरे पत्नी और पति की सेवा नहीं करे, फिर उस guru दीक्षा से होने वाला क्या है भाई बताइए।
जी जी।
तो पति के लिए, पत्नी के लिए तो पति सर्वश्रेष्ठ guru है, वही ईश्वर है, वही परम ब्रह्म परमात्मा है, वही guru है।
जी।
जो भी माने परम ब्रह्म, ईश्वर, guru, पति, इष्ट, जो सर्व सर्वस्व, मैं तो यही कहूँगा, जैसे कहते हैं ना guru के लिए कह दिया ना guru ब्रह्मा guru विष्णु गुरुदेव महेश्वर, guru साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। ऐसे ही पत्नी के लिए पति ही सर्वे सर्वा है।
दूसरा जानना चाहेंगे, जैसे कि बहुत लोग कहते हैं ये हमारे कुल guru हैं, तो इससे प्रकाश डालें आप कि कुल guru का मतलब क्या होता है।
कुल guru का मतलब होता है कि जो पुरातन समय से जो नामकरण और जो है पाणिग्रह संस्कार जो हमारा करा कराते आते हैं, उन्हें जो कुल guru कहते हैं। जैसे नामकरण करते हैं, कथा करते हैं और जो है ब्याह शादी पढ़ते हैं। बाकी जैसे यज्ञ अनुष्ठान के लिए हम सोचते हैं कि हमारे पंडित जी को ये जानकारी नहीं है तो कहीं बाहर से आचार्य बुला लो, लेकिन वहाँ भी कुल guru की उपस्थिति होना अनिवार्य है।
दूसरा जानना चाहेंगे, एक पुरोहित होते हैं और एक पांडित्य कर्म करने वाले होते हैं, इनमें अंतर क्या होता है पंडित जी?
पुरोहित जो है पांडित कर्म वाले तो जो है नामकरण संस्कार वगैरह करते हैं, पुरोहित होते हैं वो जैसे हमारे पूर्वज बोलते हैं कि उधर गीता में तो ये कह दिया कि नैन्यम न छिदंती शस्त्राण जीनान बिहान श्रीनान नवान नवाती, वहाँ तो ये कह दिया कि जो भी हूँ आद ब्याद मैं ही हूँ, वहाँ तो सबको जो है परे कर दिया है। लेकिन हमारे जो है लोक रीति से बुजुर्ग कहते हैं कि हमारे जो पितर होते हैं, जिनके लिए गंगा स्नान भी जाते हैं, घर पर भी यज्ञ अनुष्ठान करते हैं, तो उनके लिए वो पुरोहित जो है माना जाता है। उन्हें पुरोहित और पंडित में यही अंतर होता है कि पितरों के लिए पुरोहित को दान पुण्यादि का कार्य करते हैं और आचार्य अपना जो है पंडित कार्य करते हैं, नामकरण वगैरह है, कथा है, पाणिग्रह संस्कार है, यज्ञ अनुष्ठान का कार्य है, जो भी है।
तो दोस्तों, देखने के बाद अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक, Subscribe, Share जरूर करें और दिखाते रहेंगे। पंडित जी को एक बार पुनः आपको फिर दोबारा से दिखाएंगे। बने रहिए हमारे साथ। राम राम, दुआ सलाम, जय हिंद।